Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes. आज मैं आपके साथ ओरियो फ्रूट डिज़र्ट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे आप किसी भी त्यौहार पर कुछ मिनटों में ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। और इसके लिए हमें बहुत ही कम सामान चाहिए। इसके लिए हम चार ओरियो बिस्किट्स के पैकेट ले लेंगे, साथ ही एक कप व्हिपिंग क्रीम लेंगे और तीन से चार सीजनल फ्रूट ले लेंगे। फ्रूट आप इसमें अपनी मनपसंद कोई भी ले सकते हो। रेसिपी शुरू करने से पहले मैं आपके साथ शेयर करूंगी रेसिपी फॉर प्रोटेक्शन, यानी किसी भी रेसिपी को हेल्दी बनाने का तरीका, वह भी Godrej protect fruit and veggie wash के साथ। ये नेचुरल इंग्रेडिएंट बेस्ड है, साथ ही इसमें किसी भी तरह के प्रिजर्वेटिव या साबुन नहीं है। ये फल और सब्जियों से वैक्स, धूल और फंगस और बैक्टीरिया को साफ़ करता है, यानी इन्हें सुरक्षित और हेल्दी रखता है। और अब हम इस बाउल में पानी ले लेंगे, साथ ही इसमें एक ढक्कन Godrej protect fruit and veggie wash डाल देंगे और साथ ही इसमें ये फ्रूट्स डाल देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए बस ऐसे ही छोड़ देंगे। और ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और अब हम इन फ्रूट्स को हल्का सा रब करेंगे और रिंस करेंगे, यानी दूसरे पानी में इन्हें डाल देंगे। और लीजिए हमारे फ्रूट्स अब यूज़ करने के लिए तैयार हैं। इसी तरह से आप वेजेस को भी वॉश कर सकते हैं। ओरियो फ्रूट डिज़र्ट बनाने के लिए हम ये बिस्किट ले लेंगे और इसकी हम इस तरह से बीच में से क्रीम को अलग कर देंगे। हम अभी सिर्फ बिस्किट यूज़ करेंगे और ये जो बची हुई क्रीम होगी इसे हम बाद में व्हिप क्रीम में यूज़ करेंगे। और इसमें मैं अभी टोटल बीस बिस्किट का यूज़ कर रही हूँ। और ये देखिए हमने सभी बिस्किट्स की क्रीम अलग कर दी है और साथ ही बिस्किट अलग कर दिए हैं। और अब हम इन बिस्किट्स को इस ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इनका एकदम फाइन पाउडर बना लेंगे। अगर बिस्किट्स के कुछ पीसेस रह भी जाते हैं तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि उनका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। और ये देखिए हमने इनको अच्छे से पाउडर बना लिया है और अब हम इसे इस बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम इसमें दो चम्मच मेल्टेड बटर डाल देंगे। मैं यहाँ पर अमूल का सॉल्टेड बटर यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो अनसॉल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर बटर डालना ज़रूरी है क्योंकि इसी से ही जो बिस्किट की लेयर है एकदम अच्छे से सेट हो जाएगी। अदरवाइज़ जब आप इसे खाएंगे या सर्व करेंगे तो बिस्किट एकदम चूरा चूरा सा हो जाएगा, यानी एक अच्छे से सेट नहीं होगा। और अब हम एक सर्विंग डिश ले लेंगे और इसमें हम ये बिस्किट और बटर का मिक्सचर डाल देंगे। आप चाहें तो इसे शॉर्ट ग्लासेस में सर्व कर सकते हैं, चाहे तो इस तरह से सर्विंग डिश में भी सर्व कर सकते हैं। और ये डालकर हम इसे चम्मच से या फिर ग्लास की बैक साइड से इस तरह से हल्का हल्का प्रेस करते हुए इसे बिल्कुल इवन कर देंगे, यानी अच्छे से सेट कर लेंगे। और अब हम इसे पाँच मिनट के लिए फ्रीज़र में या फिर दस मिनट के लिए फ्रिज में रखकर अच्छे से सेट होने देंगे। और तब तक हम इसके लिए व्हिप्ड क्रीम की तैयारी करेंगे। हम इस बाउल में एक कप व्हिपिंग क्रीम डाल देंगे। मैं यहाँ पर ये वाली यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो किसी भी कंपनी की या ब्रांड की यूज़ कर सकते हैं। ये आपको किसी भी बेकरी शॉप से आसानी से मिल जाएगी। और अब हम इसे इलेक्ट्रिक मिक्सर से अच्छे से मिक्स करेंगे, यानी इसे स्टिफ पीक्स आने तक अच्छे से व्हिप करेंगे।
आप चाहें तो इसे हैंड विस्कर से भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें टाइम बहुत ज़्यादा लगता है। और ये देखिए, ये हमारी व्हिप्ड क्रीम अच्छे से तैयार हो चुकी है, यानी इसमें स्टिफ पीक्स इस समय बन रहे हैं। तो अब हम इसमें यहाँ पर ये बिस्किट्स की क्रीम डाल देंगे जो हमने पहले अलग से रखी थी, और इसे डालकर वापस अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए, ये बाउल को अगर मैं उल्टा करती हूँ तो हमारी व्हिप्ड क्रीम बिल्कुल भी नहीं गिरती है। इसका मतलब ये है कि ये व्हिप्ड क्रीम अच्छे से तैयार हो चुकी है, यानी अच्छे से व्हिप्ड हो चुकी है। और अब फ्रूट्स में मैंने लिया है थोड़ा सा केला कटा हुआ, थोड़ा सा नाशपाती, श्रद्धा है, थोड़ा सा सेब बारीक कटा हुआ और थोड़े से अनार के दाने लिए हैं। आप इसमें कोई भी फ्रूट डाल सकते हैं, जो भी आपके घर में इजीली अवेलेबल हो या जो आपको पसंद हो आप इसमें डाल सकते हैं। और 10 मिनट हो चुके हैं, हमने इसे फ्रिज से निकाल लिया है सर्विंग डिश को। ये देखिए, इसमें बिस्किट अच्छे से सेट हो चुके हैं। तो अब हम इसके ऊपर थोड़े से ये बारीक कटे हुए फ्रूट्स डाल देंगे। अगर आपके बच्चे भी फ्रूट्स नहीं खाते हैं तो आप उन्हें इस तरह से बहुत ही आसानी से खिला सकते हैं, क्योंकि नीचे इसमें बिस्किट्स की लेयर है और ऊपर क्रीम की लेयर है और बीच में फ्रूट्स हैं, तो बच्चों को पता भी नहीं चलेगा कि कब उन्होंने इतना सारा फ्रूट खा लिया और ये उन्हें बेहद पसंद आएगा। और अब हम इसके ऊपर तैयार की हुई व्हिप्ड क्रीम डाल देंगे। व्हिप्ड क्रीम की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपनी पसंद से। और इसे स्पैचुला से हम बिल्कुल इस तरह से इवन कर देंगे। और ये देखिए, और टिश्यू पेपर से हम इसके जो किनारे हैं वो साफ़ कर देंगे। और अब इसे पाँच मिनट के लिए फ्रीज़र में या फिर दस मिनट के लिए फ्रिज में रख के अच्छे से ठंडा कर लेंगे। और ये देखिए, हमने इसे दस मिनट बाद निकाल लिया है और ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम इसके ऊपर थोड़े से अनार के दाने डाल देंगे और साथ ही हम इसके ऊपर ये ओरियो बिस्किट से गार्निश कर देंगे। और जैसे कि आगे सभी त्यौहार आने वाले हैं, दिवाली, भैया दूज, तो उस समय हमारे पास टाइम बहुत कम रहता है, तो ऐसे इंस्टेंट डेजर्ट आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। बिस्किट का क्रम आप पहले से ही सेट कर सकते हैं सर्विंग डिश में या फिर शॉर्ट ग्लासेस में, और साथ ही क्रीम को भी विप करके रख सकते हैं। बस जब भी आपको सर्व करना हो उसमें फ्रेश फ्रूट काट के डालिए और ऊपर से विप क्रीम से आप गार्निश कर लीजिए अपनी मनपसंद किसी भी तरह से। और लीजिए, हमारा ओरियो फ्रूट डेजर्ट बनकर तैयार है। तो चलिए क्यों ना इसे टेस्ट करके देखा जाए। ये देखिए, देखने में ही बहुत बढ़िया लग रहा है, एकदम परफेक्ट इसकी लेयर्स आई हैं, बीच में फ्रूट्स अच्छे से क्रीम के साथ सेट हो गया है, यानी क्रीम इसके अंदर तक चली गई है। और ये डिज़र्ट खाने में जितना ज़्यादा टेस्टी है, बनाना इसे उतना ही आसान है। तो फ्रेंड्स, आप भी इन त्योहारों पर इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपके पूरे परिवार को बेहद पसंद आएगा। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही में जो घंटी का बटन है उसे ज़रूर दबा दें। उससे क्या होगा कि हम जो भी डेली नया वीडियो अपलोड करते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। Thank you for watching.